Addition of field and superposition principle. हमें ये पता है कि जो चार्जेस होती हैं इलेक्ट्रिक चार्जेस, तो अगर पॉजिटिव इलेक्ट्रिक चार्ज है तो फील्ड वेक्टर यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो बाहर की तरफ होगी, आउटवर्डली अवे होगी, और माइनस चार्ज के लिए, निगेटिव चार्ज के लिए इनवर्ड होगी बाय कन्वेंशन। हमने ये डिसाइड किया था, जो कि पॉजिटिव टेस्ट चार्ज के लिए डिफाइंड थी कि अगर जो उसके चारों तरफ होती। सो, अगर हम क्या बात होगी थी, अगर बहुत सारी चार्जेस एक जगह कॉन्फ़िगर्ड हो, जमा हो, और उसकी वजह से किसी पॉइंट पी पर क्या फील्ड होगी due to this net configuration of charge. So, uh, addition of, addition of field की बात करते हैं, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड्स, ये मतलब है इलेक्ट्रिक फील्ड्स, इस सवाल का ये मतलब है। So, uh, let assume, uh, there is some, uh, Q one charge here and there some Q two charge here, some Q three charge here, and हम आपसे सवाल ये करते हैं कि किसी स्पेस में इन चार्ज, तीनों चार्ज कॉन्फ़िगरेशन की वजह से किसी पॉइंट पी पर, मान लो यहाँ ये पॉइंट पी है, net charge, uh, uh, sorry net field, in net charge की वजह से जो फील्ड, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, यानी कि मैं आपसे ये सवाल कर रहा हूँ इनडायरेक्टली कि अगर कोई अपनी एक टेस्ट चार्ज में यहाँ के पॉकेट से निकालता रख देता, कोई test charge, positive test charge या नेगेटिव ही मान लो, कोई भी रखता, तो इन इस इसकी क्या फोर्स लगती, नेट फोर्स इस चार्ज पे, इस पॉइंट पे। सो, चलिए एक बार हम इसको डिसाइड करते हैं कि जो प्लस ये क्यू वन है ये पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है, Q two negative test, test charge है, और मान लीजिए क्यू थ्री भी निगेटिव टेस्ट चार्ज है, ठीक है। तो चूँकि electric field force per unit charge होती है, तो ये चार्ज, अ, वाली वैल्यू कट गई, कट ऑफ हो गई। सो कुछ यहाँ चार्ज कोई मतलब ही नहीं है, कौन सी चार्ज रखे, कैसी रखे। सो इसलिए सिंपली अभी डिसाइड अ पॉइंट, ये तो एक बात क्लियर हो गई, because, uh, electric field is force per unit charge और force is a K Q one Q Q by R square by Q. तो एक क्यू खत्म हो गया, जिसके बारे में कौन खत्म हुआ, जो यहाँ रखना था, तो कोई, अ, चर्चा ही नहीं है। इसीलिए अब सिंपली मैं, अ, जो इलेक्ट्रिक, अ, फील्ड, फील्ड जो क्यू वन की वजह से क्रिएट होगी, अगर एक इंडिविजुअली देखते हैं इस पॉइंट पी पर, ये पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है तो बाय कन्वेंशन आउटवर्डली होगी, यानी ये डिसाइड है कि चलो मान के चलते हैं कि यहाँ पर कोई पॉजिटिव टेस्ट चार्ज थी, जो कि डिस्कशन हो चुकी है पहले। तो ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर, अ, इस, इस चीज़ की वजह से इस पॉइंट पे आउटवर्डली होगी, यानी इसको ई वन मान ले, जो इलेक्ट्रिक, अ, फील्ड होगी क्यू वन की वजह से। क्यू टू एक निगेटिव चार्ज है, तो इस पॉइंट पी पे इसकी वजह से जो electric field होगी वो, वो इस डायरेक्शन में क्यू टू होगी, लेकिन इधर की तरफ होगी, इसके अंदर की तरफ, क्योंकि निगेटिव चार्ज है और ये बाय कन्वेंशन हम साइन को लेते हैं और ये हमने आसानी के लिए डिसाइड किया है बाय कन्वेंशन, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप समझ ही जाएंगे जल्द ही। ये क्यू थ्री निगेटिव चार्ज है, तो इस पॉइंट पी पर इस क्यू थ्री की वजह से जो इन्फ्लुएंस हुआ, यानी influence of this charge at point P, यानी कि the force of this charge at point P per unit charge, तो चार्ज वाले के चार्ज से चार्ज कट गया, इसलिए हमने चार्ज नहीं रखा। तो कोई भी चार्ज हम रख सकते हैं यहाँ पर जब टेस्ट करना होगा तब। तो सिंपली electric field क्या होगी इस पॉइंट पर, ई, ई थ्री मान के चलते हैं, इधर अंदर की तरफ इसको ई टू लिख देते हैं। सो जो नेट, नेट, नेट जो electric field होगी इस पॉइंट पी पे, तो उसको अगर हम ई से डिनोट करें तो वो इन ई वन वेक्टर की वजह से प्लस ई टू वेक्टर और प्लस ई थ्री वेक्टर, इन तीनों को वेक्टरली ऐड कर लेंगे, वही नेट electric field होगी। सिंपली, वेरी सिंपली। और अगर यूँ मान के चलता कि चलो भाई इसमें इससे भी ज़्यादा चार्जेस यहाँ कॉन्फ़िगर होती हैं, मान लो ई, मान लो एन चार्जेस होती है या आई चार्जेस होती है, लेट अज्यूम चारों तरफ कॉन्फ़िगरेशन में, तो then simply all the charges की वजह से जितनी भी electric field सबको जोड़ लेते हैं, वही मेरी फाइनल electric field होती एट दिस पॉइंट पे। अब इसका ये मतलब है कि, अ, ये सुपरपोजिशन प्रिंसिपल हमने जो किया, तो क्या एक सवाल तो ये उठता है, क्या सुपरपोजिशन प्रिंसिपल रियली वर्क करती है? हाँ, ऑब्वियसली अभी तक जितने भी हम एक्सपेरिमेंट्स करेंगे उनमें वर्क करती है, लेकिन क्या ये ऑब्वियस है कि हमेशा करेगी? नहीं, ये बात ऑब्वियस नहीं है। ये बहुत ही थोड़ी कंसेप्चुअली बात है कि superposition principle, uh, it's not obvious, very clear नहीं है कि वर्क करेगी, लेकिन अभी तक के जो रिजल्ट्स आए हैं उनमें वर्क करती है, इसलिए हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल को लेते हैं, वर्क यूज़ करते हैं। Now, uh, we will continue the sessions, uh, कि एक सिंपली एक बात पर हम छोड़ें कि लेट अज्यूम कि हम यहाँ कोई, कोई चार्ज रखते हैं, तो कोई चार्ज रखेंगे तो वो, वो चार्ज पर ये electric field लगेगी, कौन सी, ये नेट electric field जो इन सब की वजह से है इस पॉइंट पी पर। तो लेट अज्यूम एक कोई पॉजिटिव टेस्ट चार्ज रख दिया, तो एक, तो, तो, तो उसके उस, उस पर जो इस सभी की वजह से जो फील्ड लगे वो फोर्स हमें पता चल जाएगा, और फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, जो फील्ड की डायरेक्शन होगी। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर यहाँ पर निगेटिव टेस्ट चार्ज रख देता तो क्या होता, तो कोई बात नहीं, फोर्स की तो उतनी ही मैग्नीट्यूड होती, डायरेक्शन थोड़ी उल्टी हो जाती, अपोजिट हो जाती, वेरी सिंपली, बिकॉज कन्वेंशन में हमने पॉजिटिव के लिए डिफाइन किया था, तो अब निगेटिव के लिए जब रखेंगे तो डायरेक्टली अपोजिट कर देंगे। And it's very clear from this diagram कि इस ये कन्वेंशन से कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आसानी ही के लिए है। Hope you are doing well, continue, uh, the sessions. Thank you.